नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel SUNBIK Classes में। Speedy Current Affairs varsikaank October edition आ गया है। नवंबर 2023 से लेके 1 अक्टूबर 2024 तक का अपडेट आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं सितंबर महीने में घटित घटनाक्रम पर आधारित one liner, जो पूरे सितंबर महीने का निचोड़ है। इसके बाद लेकर आएंगे इस बुक में दिया हुआ पूरे एक साल के 812 एमसीक्यू का मास्टर वीडियो। तो हमारे चैनल पे बने रहें और दोस्तों को भी शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं सितंबर महीने की वन लाइनर से। 1 सितंबर 2024 को इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? 1 सितंबर 2024 को इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो सातवां स्थापना दिवस मनाया गया, सातवां स्थापना दिवस मनाया गया। पेरिस ओलंपिक में प्रीति पाल ने कौन सा पदक जीता है? पेरिस पैरा ओलंपिक में प्रीति पाल ने कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है। चौदहवें हॉकी इंडिया कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ? चौदहवें हॉकी इंडिया कांग्रेस का जो है आयोजन कहाँ हुआ? तो वो हुआ लखनऊ में। कहाँ? लखनऊ में। किसे बीजू पटनायक खेल पुरस्कार मिला? किसे बीजू पटनायक खेल पुरस्कार मिला? तो नालको के। क्या है? नालको के। 1 सितंबर 2024 को किस राज्य ने एआई प्रयोगशाला के लिए गूगल के साथ समझौता किया है? किस राज्य ने एआई प्रयोगशाला के लिए गूगल के साथ समझौता किया है? तो वो है तमिलनाडु राज्य। कौन है? तमिलनाडु राज्य। मास्टर कार्ड ने किस देश में भुगतान पास की सेवा की है? मास्टर कार्ड ने किस देश में भुगतान करने की सेवा शुरू की है? तो वो है भारत में। क्या है? भारत में। उत्तर प्रदेश के कितने रेलवे स्टेशनों के नाम बदले गए हैं? उत्तर प्रदेश के कितने रेलवे स्टेशनों के नाम बदले गए हैं? तो 8 रेलवे स्टेशनों के नाम जो है वो बदले गए हैं। आपातकालीन प्रबंधन पर भारत रूसी आयोग की दूसरी बैठक कहाँ आयोजित हुई? आपातकालीन प्रबंधन पर भारत रूसी आयोग की दूसरी बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो ये मास्को में हुई। कहाँ? मास्को में। भारतीय नौसेना के जहाज आईएनएस तबर ने किस देश की नौसेना के जहाज अटालिया के साथ समुद्री अभ्यास किया? भारतीय नौसेना के जहाज आईएनएस तबर ने किस देश के नौसेना के जहाज अटालिया के साथ समुद्री अभ्यास किया? तो वो है स्पेन के। पेरिस पैरा ओलंपिक में निषाद कुमार ने कौन सा पदक जीता है? पेरिस पैरा ओलंपिक में निषाद कुमार ने कौन सा पदक जीता है? तो वो जीता है रजत पदक। क्या है? रजत पदक। हिमांशी टोकस ने एशियाई कैडेट जूडो चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? हिमांशी टोकस ने एशियाई कैडेट जूडो चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो वो है रजत पदक। किस देश के फिल्म निर्माता हयाओ मियाजाकी को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? किस देश के फिल्म निर्माता हयाओ मियाजाकी को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? तो वह है जापान के। किसने 125 भारतीय भाषाओं के लिए एआई प्रोजेक्ट मोरनी लॉन्च किया है? किसने 125 भारतीय भाषाओं के लिए एआई प्रोजेक्ट मोरनी लॉन्च किया है? तो वो है गूगल डीप माइंड ने। किसने? गूगल डीप माइंड ने।
भारत ने किस देश के साथ सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम पर हस्ताक्षर किए हैं? भारत ने किस देश के साथ सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो है सिंगापुर। किस राज्य सरकार ने स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के तहत बौद्ध पर्यटन सर्किट की योजना बनाई है? किस राज्य सरकार ने स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के तहत बौद्ध सर्किट, बौद्ध पर्यटन सर्किट की योजना बनाई है? तो वो है तेलंगाना राज्य। किस देश के राष्ट्रपति को ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किया गया? ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किया गया है तो वह है फ्रांस के राष्ट्रपति। विश्व बधिर शूटिंग चैंपियनशिप 2024 में भारतीय निशानेबाज अनुया प्रसाद ने कौन सा पदक जीता है? विश्व बधिर शूटिंग चैंपियनशिप 2024 में भारतीय निशानेबाज अनुया प्रसाद ने कौन सा पदक जीता है? तो वह है स्वर्ण पदक। डुरंड कप 2024 का खिताब किसने जीता है? डुरंड कप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी ने, नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी ने। भारतीय नौसेना का पी एटी वन विमान किस देश में अभ्यास वरुण के बाईसवें संस्करण में भाग लेने के लिए पहुंचा है? भारतीय नौसेना के पी एटी वन विमान किस देश में अभ्यास वरुण के बाईसवें संस्करण में भाग लेने के लिए पहुंचा है? तो वह है फ्रांस। किस राज्य विधानसभा में एंटी रेप बिल पास हुआ? एंटी रेप बिल पास हुआ तो वह है पश्चिम बंगाल में। उत्तर प्रदेश सरकार कहाँ वैदिक थ्री डी संग्रहालय बनाएगी? उत्तर प्रदेश सरकार कहाँ वैदिक थ्री डी संग्रहालय बनाएगी? तो वो बनाएगी वाराणसी में। पुरुष क्रिकेट टीम के चयनकर्ता कौन नियुक्त हुए? पुरुष क्रिकेट टीम का चयनकर्ता कौन नियुक्त हुए? तो अजय रात्रा। क्या है? अजय रात्रा। इंग्लिश चैनल को अकेले तैरकर पार करने वाले सबसे वृद्ध भारतीय कौन बने? इंग्लिश चैनल को अकेले तैरकर पार करने वाले सबसे वृद्ध भारतीय कौन बने? तो वो बने सिद्धार्थ अग्रवाल। सिद्धार्थ अग्रवाल। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा विश्व शांति बुद्ध विहार का उद्घाटन किया? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा विश्व शांति बुद्ध विहार का उद्घाटन किया? तो वह है महाराष्ट्र में। किसे फिक्की यूथ आइकन नामित किया गया है? किसे फिक्की यूथ आइकन नामित किया गया है? तो नीरज चोपड़ा तथा आयुष्मान खुराना को। नीरज चोपड़ा तथा आयुष्मान खुराना को। विषाणु युद्ध अभ्यास मॉक ड्रिल का आयोजन कहाँ हुआ? विषाणु युद्ध अभ्यास मॉक ड्रिल का आयोजन कहाँ हुआ? तो अजमेर में हुआ। किस बैंक ने भारत में गिग वर्कर्स के लिए वित्तीय पैकेज गीगा लॉन्च किया है? किस बैंक ने भारत में गिग वर्कर्स के लिए वित्तीय पैकेज गीगा लॉन्च किया है? तो वो है H D F C bank. क्या है? H D F C bank. कहाँ जेल से भागने की कोशिश में एक सौ उनतीस लोगों की मौत हुई है? तो वो है कांगो में। कहाँ हुई है? कांगो में हुई है। ताहिर जमान को किस देश की हॉकी टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया है? ताहिर जमान को, तो वह है पाकिस्तान के हॉकी टीम के मुख्य कोच नियुक्त किए गए हैं ताहिर जमान को। भारतीय नौसेना ने किस देश के साथ वरुण अभ्यास का आयोजन किया? तो वो है फ्रांस के साथ। जल संचय जन भागीदारी पहल किसने शुरू की है? जल संचय जन भागीदारी पहल किसने शुरू की है? तो नरेंद्र मोदी ने। किसने? नरेंद्र मोदी ने। किस देश ने टी ट्वेंटी क्रिकेट इतिहास में पावर प्ले में सबसे बड़ा टोटल बनाया है? किस देश ने टी ट्वेंटी आई में क्रिकेट इतिहास में पावर प्ले में सबसे बड़ा टोटल बनाया है? तो वो है ऑस्ट्रेलिया।
किस केंद्रीय मंत्री ने टाइम मैगजीन को एआई की सबसे प्रभावशाली व्यक्तियों की सूची में शामिल किया है? किस केंद्रीय मंत्री को टाइम मैगजीन की एआई की सबसे प्रभावशाली व्यक्तियों की सूची में शामिल किया है? वो है अश्विनी वैष्णव। किस राज्य सरकार ने पुलिस बल में महिलाओं के लिए 33% आरक्षण की मंजूरी दी है? पुलिस बल में महिलाओं के लिए 33% आरक्षण की मंजूरी दी है तो वो है राजस्थान। अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में किस भारतीय महिला रेसलर ने स्वर्ण पदक जीता है? अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में किस भारतीय महिला रेसलर ने स्वर्ण पदक जीता है? तो वो है ज्योति बेरवाल। ज्योति बेरवाल। कौन सी राज्य सरकार अगले वर्ष से 20 अगस्त के दिन को सूता दिवस के रूप में मनाएगी? सूता दिवस के रूप में मनाएगी तो वो राज्य है असम। 20 अगस्त को सूता दिवस के रूप में मनाएगी। कपिल परमार, कपिल परमार किस खेल में पैरालंपिक पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट बने हैं? कपिल परमार तो वो है जूडो में। कपिल परमार जूडो में पैरालंपिक पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट बने हैं। किसने इसरो पर the Hindu coffee table book का विमोचन किया है? किसने इसरो पर the Hindu coffee table book का विमोचन किया है? वो है S Somanath, the Hindu coffee table book. किसने विश्व बधिर चैंपियनशिप में विश्व रिकॉर्ड के साथ स्वर्ण पदक जीता है? तो वो है शौर्य सैनी। क्या है? शौर्य सैनी। 7 सितंबर को किस देश का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया? 7 सितंबर को, तो वो मनाया गया है ब्राजील का। ब्राजील का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया 7 सितंबर को। अग्नि 4 बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ किया गया? तो उड़ीसा में किया गया। कहाँ किया गया? उड़ीसा में किया गया। किसे पेरिस पैरालंपिक समापन समारोह में भारत का ध्वजवाहक चुना गया? पेरिस पैरालंपिक समापन समारोह में भारत का ध्वजवाहक चुना गया तो प्रीतिपाल एवं हरविंदर सिंह को। प्रीतिपाल एवं हरविंदर सिंह को। 900 कैरियर गोल तक पहुंचने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने? तो वो बने रोनाल्डो। रोनाल्डो 900 कैरियर गोल तक पहुंचने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने? रोनाल्डो, पुर्तगाल के फुटबॉलर हैं। किस राज्य की विधानसभा में दल बदलुओं के लिए पेंशन समाप्त करने वाला विधेयक पारित किया गया? किस राज्य की विधानसभा में दल बदलुओं के लिए पेंशन समाप्त करने वाला विधेयक पारित किया गया? तो वो है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश। किस राज्य सरकार ने आधार कार्ड के लिए एनआरसी रसीद संख्या अनिवार्य कर दिया है? किस राज्य सरकार ने आधार कार्ड के लिए एनआरसी रसीद संख्या अनिवार्य कर दिया है? तो वो है असम राज्य सरकार। किसने प्रथम अमेरिकी ओपन का खिताब जीता है? किसने प्रथम अमेरिकी ओपन का खिताब जीता है? तो Aryna Sabalenka. Aryna Sabalenka. Super typhoon Yagi ने किस देश में भारी तबाही मचाई थी? सुपर टाइफून यागी ने किस देश में भारी तबाही मचाई? तो वो है वियतनाम। क्या है? वियतनाम। नुआखाई उत्सव कहाँ मनाया गया? नुआखाई उत्सव कहाँ मनाया गया? तो उड़ीसा में मनाया गया। पेरिस पैरालंपिक 2024 पदक तालिका में कौन शीर्ष पे रहा? पेरिस पैरालंपिक 2024 पदक तालिका में जो है वो कौन चीन अथी रहा? तो वो चीन जो है वो प्रथम स्थान पर रहा, शीर्ष पे रहा। अब भारत का जो स्थान रहा वो कितना रहा? तो भारत का स्थान रहा 18वें पोजीशन पे। क्या है? 18वें स्थान पे रहा।
भारत खाड़ी सहयोग परिषद के विदेश मंत्रियों की पहली बैठक कहाँ हुई? भारत खाड़ी सहयोग परिषद के विदेश मंत्रियों की पहली बैठक कहाँ हुई? तो रियाद में हुई। पेरिस पैरा ओलंपिक में पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में नवदीप सिंह ने कौन सा पदक जीता? पेरिस पैरा ओलंपिक में पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में नवदीप सिंह ने कौन सा पदक जीता? तो वो जीता स्वर्ण पदक। क्या है? स्वर्ण पदक। ब्रिटेन, यूरोपीय यूनियन और किस देश ने दुनिया की पहली एआई संधि पर हस्ताक्षर किए? ब्रिटेन, यूरोपीय यूनियन और किस देश ने दुनिया की पहली एआई संधि पर हस्ताक्षर किए? तो वो है अमेरिका। संयुक्त राष्ट्र महासभा 2024 के आम सत्र को भारत की ओर से किसने संबोधित किया? तो वो संबोधित किया एस जयशंकर ने। किसने? एस जयशंकर ने। अमेरिकी ओपन 2024 पुरुष खिताब किसने जीता? अमेरिकी ओपन 2024 पुरुष खिताब किसने जीता? तो जेनिक सिनर ने। जेनिक सिनर ने। किसे राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के लिए राज्य मिशन निदेशक नियुक्त किया गया? किसे राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के लिए राज्य मिशन निदेशक नियुक्त किया गया? तो वह है विनय गोयल। क्या है? विनय गोयल। किस देश का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया 9 सितंबर को? 9 सितंबर को किस देश का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया? तो वो मनाया गया ताजिकिस्तान को, तजाकिस्तान को। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय के स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा? केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय के स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा? तो सूरत जो है वो शीर्ष पे रहा। एशियन हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी का आयोजन कहाँ किया गया? एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी का आयोजन कहाँ किया गया? तो वो किया गया चीन में। कहाँ किया गया? चीन में किया गया। किस यूरोपीय देश ने दो साल तक के बच्चों के मोबाइल टीवी स्क्रीन देखने पर रोक लगाने की बात कही है? दो साल तक के बच्चों के मोबाइल टीवी स्क्रीन देखने पर रोक लगाने की बात कही है तो वह है स्वीडन देश। क्या है? स्वीडन देश। किस देश के मोइन अली ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? तो वो है इंग्लैंड के। मोइन अली इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। किस राज्य में संभागों, जिलों और तहसीलों को नए सिरे से सीमांकन किया जाएगा? तो वो है मध्य प्रदेश। क्या है? वो है मध्य प्रदेश। संभागों, जिलों और तहसीलों को नए सिरे से सीमांकन किया जाएगा। कहाँ हल्दी की नई प्रजाति की खोज की गई है? हल्दी की नई प्रजाति की खोज की गई है तो वो है नागालैंड में। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का 101वां सदस्य देश कौन बना? अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का 101वां सदस्य देश कौन बना? तो वो बना भारत के पड़ोसी नेपाल। ग्रैंड मास्टर मित्रभा गुहा ने श्रीलंका में राष्ट्रमंडल रैपिड शतरंज चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? ग्रैंड मास्टर मित्रभा गुहा ने श्रीलंका में राष्ट्रमंडल रैपिड शतरंज चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? वो जीता स्वर्ण पदक। क्या है? स्वर्ण पदक। भारत की पहली एशियाई स्कूली चैंपियनशिप छात्रा कौन बनी? तो दीपाली थापा। क्या है? दीपाली थापा। भारत की पहली एशियाई स्कूली चैंपियनशिप छात्रा कौन बनी? दीपाली थापा बनी।
सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा? तो वह है स्विट्जरलैंड। क्या है? स्विट्जरलैंड। सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा? स्विट्जरलैंड रहा। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा 5G smartphone बाजार कौन बना? विश्व का दूसरा सबसे बड़ा 5G smartphone बाजार कौन बना? तो वो बना भारत। किस राज्य के में 80% आरक्षण के साथ जनजातीय विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा? तो वह है महाराष्ट्र। किस राज्य में 80% आरक्षण के साथ जनजातीय विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा? तो है महाराष्ट्र। संयुक्त राष्ट्र महासभा का उनासीवां सत्र कहाँ शुरू हुआ? तो वो शुरू हुआ न्यूयॉर्क में। संयुक्त राष्ट्र महासभा का उनासीवां सत्र कहाँ शुरू हुआ? तो न्यूयॉर्क। सिंगापुर साहित्य पुरस्कार किसने जीता? सिंगापुर साहित्य पुरस्कार किसने जीता? तो प्रशांति राव ने, प्रशांति राव ने। हाल ही में पैंतालीसवां फिडे शतरंज ओलंपियाड कहाँ शुरू हुआ? तो यह शुरू हुआ हंगरी में। कहाँ? हंगरी में हुआ। किसने सर्वश्रेष्ठ अतिथि अभिनेत्री के लिए क्रिएटिव आर्ट्स एमी पुरस्कार जीता? किसने सर्वश्रेष्ठ अतिथि अभिनेत्री के लिए क्रिएटिव आर्ट्स एमी पुरस्कार जीता है? तो जेमी ली कर्टिस ने, जेमी ली कर्टिस ने। नेक्स्ट है, किस देश ने अपना सबसे बड़ा नौसैनिक अभ्यास ओसिन 2024 शुरू किया? किस देश ने अपने सबसे बड़ा नौसैनिक अभ्यास ओसिन 2024 शुरू किया है? तो वो शुरू किया है रूस ने। पीसीएफ में शामिल होने वाला पहला प्रमुख भारतीय बैंक कौन सा बना? पीसीएएफ में शामिल होने वाला पहला प्रमुख भारतीय बैंक कौन सा बना? Union Bank of India, Union Bank of India. किसे उनासीवें महासभा सत्र में संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों में स्थान मिला? किसे उनासीवें महासभा सत्र में संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों में स्थान मिला? तो वो मिला फिलिस्तीन को। क्या है? फिलिस्तीन को। किस राज्य सरकार ने उपकरण निर्माण के लिए कैटरपिलर के साथ समझौता किया है? किस राज्य सरकार ने उपकरण निर्माण के लिए कैटरपिलर के साथ समझौता किया है? तो वो है तमिलनाडु। क्या है? तमिलनाडु। शहरी प्राथमिक पीएचसी में आयुष सुविधा देने वाला पहला राज्य कौन बना? शहरी प्राथमिक पीएचसी में आयुष सुविधा देने वाला पहला राज्य कौन बना? तो वो बना मध्य प्रदेश। क्या है? मध्य प्रदेश बना। कौन मतदाताओं को सभी स्तरों पर न्यायाधीशों का चुनाव करने की अनुमति देने वाला पहला देश बना? तो वो है मैक्सिको। क्या है? मैक्सिको। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री राजीव रंजन सिंह उर्फ लल्लन सिंह ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो वह है रंगीन मछली। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री राजीव रंजन सिंह उर्फ लल्लन सिंह ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो रंगीन मछली। डीआरडीओ और भारतीय नौसेना द्वारा वीएलएसआरएसएएम का सफल परीक्षण कहाँ किया गया? तो चांदीपुर उड़ीसा में किया गया। किस राज्य सरकार ने 17 सितंबर को प्रजा पालन दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया? प्रजा पालन दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया तो वो है तेलंगाना। पोर्ट ब्लेयर का नाम बदलकर क्या किया गया? पोर्ट ब्लेयर का नाम बदलकर क्या किया गया? तो श्री विजयपुरम किया गया, श्री विजयपुरम किया गया। अगला है, अंतर्राष्ट्रीय एमी अवार्ड की मेजबानी करने वाला पहले भारतीय कौन बने? अंतर्राष्ट्रीय एमी अवार्ड की मेजबानी करने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो वो बने वीरदास। क्या है? वीरदास।
कौन सा देश ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक में शामिल हुआ? कौन सा देश जो है वो ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक में शामिल हुआ? तो वो है अल्जीरिया। जी ट्वेंटी कृषि मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ आयोजित हुई? जी ट्वेंटी कृषि मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो ब्राजील में हुई। किस राज्य सरकार ने ट्रांसजेंडर विशिष्ट सरकारी भर्ती और सामाजिक कल्याण कार्यक्रम की घोषणा की है? तो वो है तेलंगाना। क्या है? तेलंगाना। आयुष सुविधाओं वाले राज्यों के मामले में देश में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? आयुष सुविधाओं वाले राज्यों के मामले में देश में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो मध्य प्रदेश जो है वो शीर्ष पे रहा। इंडस एक्स शिखर सम्मेलन का तीसरा संस्करण कहाँ संपन्न हुआ? इंडस एक्स शिखर सम्मेलन का तीसरा संस्करण कहाँ संपन्न हुआ? तो कैलिफोर्निया में संपन्न हुआ। पचपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित होगा? पचपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित होगा? तो वह है गोवा में। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किसे राजभाषा कीर्ति पुरस्कार प्रदान किया है? किसे राजभाषा कीर्ति पुरस्कार प्रदान किया है? तो बी श्रीनिवासन। भारत ने कहा ब्रिक्स लिटरेचर फोरम 2024 में भाग लिया? तो वह है रूस। भारत ने कहा ब्रिक्स लिटरेचर फोरम 2024 में भाग लिया? तो वह है रूस। चक्रवात बेनबिका ने किस देश को प्रभावित किया? तो वह है फिलीपींस। क्या है? फिलीपींस। चक्रवात बेनबिका ने किस देश को प्रभावित किया? तो फिलीपींस। किस देश ने हिजाब पर प्रतिबंध लगाया? हिजाब पर प्रतिबंध लगाया तो वह है ताजिकिस्तान। ताजिकिस्तान। कौन वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक में टीयर वन पर पहुंच गया है? तो भारत। कौन वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक में टीयर वन पर पहुंच गया? तो भारत। किस देश ने ऑपरेशन यमन शुरू किया है? ऑपरेशन यमन शुरू किया है तो वो है इजरायल। ब्रुसेल्स में डायमंड लीग 2024 का खिताब किसने जीता है? तो एंडरसन पीटर्स ने। ब्रुसेल्स में डायमंड लीग 2024 का खिताब किसने जीता है? तो एंडरसन पीटर्स ने जीता है। चौथा ग्लोबल बायो इंडिया 2024 का सम्मेलन कहाँ सफलतापूर्वक संपन्न हुआ? चौथा ग्लोबल बायो इंडिया 2024 सम्मेलन कहाँ सफलतापूर्वक संपन्न हुआ? तो नई दिल्ली में संपन्न हुआ। 15 सितंबर को दूरदर्शन ने अपनी कौन सी वर्षगांठ मनाई? 15 सितंबर को दूरदर्शन ने कौन सी वर्षगांठ मनाई? तो पैंसठवीं वर्षगांठ मनाई। 15 सितंबर को किस देश ने ऑपरेशन सद्भाव शुरू किया है? तो वो है भारत ने शुरू किया है। ऑपरेशन सद्भाव भारत ने शुरू किया है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने कहा संविधान मंदिर का उद्घाटन किया? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने कहा संविधान मंदिर का उद्घाटन किया? तो वो है मुंबई में। किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने ल्यूबेन में महिला सिंगल्स का खिताब जीता है? किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने ल्यूबेन में महिला सिंगल्स का खिताब जीता है? तो वो है अनमोल खरब। क्या है? अनमोल खरब। व्यापार और उद्योग से संबंधित शिकायतों के समाधान के लिए किसने जन सुनवाई पोर्टल लॉन्च किया है? जन सुनवाई पोर्टल लॉन्च किया तो वह है पीयूष गोयल। क्या है? पीयूष गोयल। किसके द्वारा चामरान वन उपग्रह लॉन्च किया गया है? चामरान वन उपग्रह लॉन्च किया गया है तो वह है ईरान के द्वारा। क्या है? ईरान के द्वारा। 2024 को सिम्मा 2024 में बेस्ट एक्ट्रेस क्रिटिक्स का पुरस्कार किसने जीता? सिम्मा 2024 में बेस्ट एक्ट्रेस क्रिटिक्स का पुरस्कार किसने जीता? तो ऐश्वर्या राय ने। किसने? ऐश्वर्या राय ने।
प्रधानमंत्री मोदी ने कहा वैश्विक अक्षय ऊर्जा निवेशक सम्मेलन का उद्घाटन किया? तो वो है गांधीनगर। क्या है? गांधीनगर। स्वच्छता ही सेवा अभियान 2024 कब शुरू हुआ? स्वच्छता ही सेवा अभियान 2024 कब शुरू हुआ? तो 17 सितंबर को शुरू हुआ। भारत की पहली वंदे मेट्रो का नाम बदलकर क्या किया गया है? भारत की पहली वंदे मेट्रो का नाम बदलकर क्या किया गया है? तो नमो भारत रैपिड रेल किया गया है। किसने भास्कर प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? किसने भास्कर प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो डीपीआईआईटी ने, डीपीआईआईटी ने। Salima Imtiaz ICC umpire panel में शामिल होने वाले किस देश की पहली महिला बनी? Salima Imtiaz ICC umpire panel में शामिल होने वाले किस देश की पहली महिला बनी? तो वो है पाकिस्तान की। क्या है कि पाकिस्तान की। अखिल भारतीय फुटबॉल परिसंघ ने किसे राष्ट्रीय सीनियर महिला टीम का प्रमुख कोच नियुक्त किया है? तो वो है संतोष कश्यप। क्या है? संतोष कश्यप है। नेक्स्ट है, टॉप गन कप में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता है? टॉप गन कप में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता है? तो वो है अनमोल जैन ने। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा सुभद्रा योजना का शुभारंभ किया? प्रधानमंत्री मोदी ने कहा सुभद्रा योजना का शुभारंभ किया? तो वो है उड़ीसा। किस देश की हॉकी टीम ने पांचवी बार एशियन चैंपियन ट्रॉफी का खिताब जीता है? किस देश की हॉकी टीम ने पांचवी बार एशियन चैंपियन ट्रॉफी का खिताब जीता है? तो वो है भारत। कहाँ सुदूर वन क्षेत्र में पहला कंटेनर स्कूल खुला है? कहाँ सुदूर वन क्षेत्र में पहला कंटेनर स्कूल खुला है? तो वो है तेलंगाना। भीषण सूखे की वजह से कौन सा देश 200 हाथियों को मारेगा? भीषण सूखे की वजह से कौन सा देश 200 हाथियों को मारेगा? तो वो है जिम्बाब्वे। अमेजन ने किसे भारत में कंट्री मैनेजर नियुक्त किया है? अमेजन ने किसे भारत में कंट्री मैनेजर नियुक्त किया है? तो वो है समीर कुमार को। किसे? समीर कुमार को। किसने बच्चों के लिए पेंशन योजना एनपीएस वात्सल्य का शुभारंभ किया है? किसने बच्चों के लिए पेंशन योजना एनपीएस वात्सल्य का शुभारंभ किया है? तो निर्मला सीतारमन ने। कौन एलसीए तेजस बेड़े में पहली महिला लड़ाकू पायलट बनी? कौन एलसीए तेजस बेड़े में पहली महिला लड़ाकू पायलट बनी? तो वह है मोहना सिंह। क्या है? मोहना सिंह। किस देश की सरकार ने क्रिस्टियानो रोनाल्डो के सम्मान में एक विशेष सिक्का जारी किया है? किस देश की सरकार ने क्रिस्टियानो रोनाल्डो के सम्मान में एक विशेष सिक्का जारी किया है? तो वो है पुर्तगाल। राजभाषा कीर्ति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? राजभाषा कीर्ति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो भेल को। कौन सर्वाधिक फोटोजेनिक यूनेस्को विश्व धरोहर में घोषित हुआ? अंकोर वाट। कौन सर्वाधिक फोटोजेनिक यूनेस्को विश्व धरोहर घोषित हुआ? तो अंकोर वाट। WHO ने किसे कुष्ठ रोग मुक्त होने वाले दुनिया का पहला देश घोषित किया? WHO ने किसे कुष्ठ रोग मुक्त होने वाला दुनिया का पहला देश घोषित किया? तो वो है जॉर्डन। भारत कब तक अपना भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित करेगा? भारत कब तक अपना भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित करेगा? तो 2028 तक।
टाइम पत्रिका की 2024 की सर्वश्रेष्ठ कंपनियों की सूची में कौन कंपनी शीर्ष पर रही? टाइम पत्रिका की 2024 की सर्वश्रेष्ठ कंपनियों की सूची में कौन सी कंपनी शीर्ष पर रही? तो वो है एप्पल। अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता? अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता? तो ऑस्कर पियास्त्री ने, ऑस्कर पियास्त्री ने। किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा नई एमएसएमई नीति 2024 का शुभारंभ किया है? तो वो है तेलंगाना। क्या है? Telangana. Miss India world wide 2024 का टाइटल किसने जीता है? मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2024 का टाइटल किसने जीता है? तो ध्रुवी पटेल ने, ध्रुवी पटेल ने। किस राज्य सरकार ने ऐतिहासिक संपत्ति क्षति वसूली अभियान लागू किया है? किस राज्य सरकार ने ऐतिहासिक संपत्ति क्षति वसूली अधिनियम लागू किया है? तो वो है उत्तराखंड। नेक्स्ट है, किसने चौदहवीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2024 जीती है? किसने चौदहवीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2024 जीती है? तो वो है पंजाब। कहाँ खुले जल में तैराकी अभियान का उद्घाटन किया गया? कहाँ खुले जल में तैराकी अभियान का उद्घाटन किया गया? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। उन्नीसवें दिव्य कला मेले का उद्घाटन कहाँ हुआ? उन्नीसवें दिव्य कला मेले का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो विशाखापट्टनम में हुआ। श्वेत क्रांति 2.0 का शुभारंभ किसने किया है? श्वेत क्रांति 2.0 का शुभारंभ किसने किया है? तो अमित शाह ने। किसने? अमित शाह ने। भारत का तीसरा स्वदेशी प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर कहाँ एक्टिवेट हो गया है? भारत का तीसरा स्वदेशी प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर कहाँ एक्टिवेट हो गया? तो वो है राजस्थान में। प्रधानमंत्री मोदी ने कहाँ पीएम मित्रा पार्क की आधारशिला रखी है? प्रधानमंत्री मोदी ने कहाँ पीएम मित्रा पार्क की आधारशिला रखी है? तो वो है अमरावती में। कहाँ? अमरावती में। पीएम मोदी ने कहाँ आचार्य चाणक्य कौशल विकास योजना की शुरू की है? पीएम मोदी ने कहाँ आचार्य चाणक्य कौशल विकास योजना शुरू की है? तो वो है महाराष्ट्र में। किस देश में भव्य समारोह के साथ संविधान दिवस मनाया गया? तो वह है नेपाल में। किस देश में भव्य समारोह के साथ संविधान दिवस मनाया गया 20 सितंबर को? तो वह है नेपाल में। छठा क्वाड लीडर शिखर सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? छठा क्वाड लीडर शिखर सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? तो डेलावेयर में। कहाँ? डेलावेयर में। 2025 में आईएसएस जाने वाले पहले भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन बनेंगे? तो शुभांशु शुक्ला। शुभांशु शुक्ला 2025 में आईएसएस जाने वाले पहले भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन बनेंगे? तो शुभांशु शुक्ला। तूफान पुलासन ने किस देश में कहर मचाया है? तूफान पुलासन ने किस देश में कहर मचाया है? तो वो है चीन में मचाया है। किसे अगस्त 2024 के लिए ICC player of the month चुना गया है? तो समर विक्रमा तथा दुनित वेलालागे को। राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2024 में किसने पहला स्थान हासिल किया है? तो वो है केरल ने। राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2024 में किसने पहला स्थान हासिल किया है? तो केरल ने।
किस देश ने क्रॉस स्टेट जोड़ों के लिए समलैंगिक विवाह को मान्यता दी है? किस देश ने क्रॉस स्टेट जोड़ों के लिए समलैंगिक विवाह का मान्यता दी है? तो वो है ताइवान। किसे फीडे हंड्रेड पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो मैग्नस कार्लसन तथा जूडिथ पोलगर को। किसे फीडे हंड्रेड पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो मैग्नस कार्लसन तथा जूडिथ पोलगर को। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के भारत के धनुष लोगनाथन ने आईडब्ल्यूएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? भारत के धनुष धनुष लोगनाथन ने आईडब्ल्यूएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है। केंद्र सरकार ने केंद्र सरकार ने किसे झारखंड उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है? तो एस एस रामचंद्र राव को। झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया एस एस रामचंद्र राव को। भारत और किस देश की वायुसेना ने ईस्टर्न ब्रिज सेवन युद्धाभ्यास सफलतापूर्वक पूरा किया है? तो वो है ओमान। भारत और किस देश की वायुसेना ने ईस्टर्न ब्रिज सेवन युद्धाभ्यास सफलतापूर्वक पूरा किया है? तो वो है ओमान। किसने मुंबई में समुद्र तट सफाई अभियान 2024 की शुरुआत की है? किसने मुंबई में समुद्र तट सफाई अभियान 2024 की शुरुआत की है? तो वह है भूपेंद्र यादव। जॉर्जिया में गामा इंटरनेशनल फाइटिंग चैंपियनशिप में मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स लड़ाई जीतने वाले पहले भारतीय पहलवान कौन है? तो वह है संग्राम सिंह। जॉर्जिया में गामा इंटरनेशनल फाइटिंग चैंपियनशिप में मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स लड़ाई जीतने वाले पहले भारतीय पहलवान कौन है? तो वो है संग्राम सिंह। उन्नीसवीं भारतीय ऑस्ट्रेलिया संयुक्त मंत्री स्तरीय आयोग की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? उन्नीसवीं भारतीय ऑस्ट्रेलिया संयुक्त मंत्री परिषद आयोग की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो वह है पीयूष गोयल ने। क्वाड शिखर सम्मेलन 2025 की मेजबानी कौन करेगा? क्वाड शिखर सम्मेलन 2025 की मेजबानी कौन करेगा? तो वो करेगा Bharat. World free zones organisation congress का दसवां वार्षिक सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ? World free zones organisation congress का दसवां वार्षिक सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ? तो दुबई में शुरू हुआ। सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स 2024 किसने जीता? सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स 2024 किसने जीता? तो लैंडो नॉरिस ने जीता। 2025 में आईफा अवार्ड का आयोजन कहाँ किया जाएगा? 2025 में आईफा अवार्ड का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो जयपुर में किया जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी ने कहाँ भारतीय वाणिज्य दूतावास खोलने की घोषणा की है? प्रधानमंत्री मोदी ने कहाँ भारतीय वाणिज्य दूतावास खोलने की घोषणा की है? तो बोस्टन एवं लॉस एंजल्स में। नेक्स्ट देखते हैं, भारत ने 45वें फिडे शतरंज ओलंपियाड में कौन सा पदक जीता है? तो वह स्वर्ण पदक। भारत ने 45वें फिडे शतरंज ओलंपियाड में कौन सा पदक जीता? तो स्वर्ण पदक। भारत ने कहा जी सेवन संस्कृति मंत्रियों की बैठक में भाग लिया है? तो वह है इटली। क्या है? इटली। मिस यूनिवर्स इंडिया 2024 का खिताब किसने जीता? मिस यूनिवर्स इंडिया 2024 का खिताब किसने जीता है? तो रिया सिंघा ने। रिया सिंघा ने। कौन सी भारतीय फिल्म संतावनवें ऑस्कर पुरस्कारों के लिए नामित हुई है? कौन सी भारतीय फिल्म संतावनवें ऑस्कर पुरस्कारों के लिए नामित हुई है? तो वो है लापता लेडीज। क्या है? लापता लेडीज। आमिर खान के प्रोडक्शन में ये बना है।
गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा भारतीय फिल्म उद्योग में उत्कृष्ट अभिनेता के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, वह है चिरंजीवी कोनिडेला, चिरंजीवी कोनिडेला। यूएस के राष्ट्रीय क्रिकेट लीग का आयुक्त किसे बनाया गया है? यूएस की राष्ट्रीय क्रिकेट लीग का आयुक्त किसे बनाया गया? तो हारून लोगार्ट को, हारून लोगार्ट को। भारत में विमानन मंत्रालय ने किस नई एयरलाइन की मंजूरी दी है? भारत में विमानन मंत्रालय ने किस नई एयरलाइन को मंजूरी दी है? तो वो है शंख एयर ने, शंख एयर ने। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा समिट ऑफ फ्यूचर को संबोधित किया है? प्रधानमंत्री मोदी ने कहा समिट ऑफ द फ्यूचर को संबोधित किया है? तो वह है न्यूयॉर्क। किसे यूके संसद में ग्लोबल प्रेस्टीज अवार्ड से सम्मानित किया गया है? किसे यूके संसद में ग्लोबल प्रेस्टीज अवार्ड से सम्मानित किया गया है? वो है विनोद बच्चन को। क्या है? विनोद बच्चन को। टाटा स्टील ने कहा देश का सबसे बड़ा ब्लास्ट फर्नेस चालू किया है? टाटा स्टील ने कहा देश का सबसे बड़ा ब्लास्ट फर्नेस चालू किया है? तो वो है उड़ीसा में। महाराष्ट्र में किस एयरपोर्ट का नाम बदलकर जगत गुरु संत श्रेष्ठ तुकाराम महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट किया गया है? तो पुणे एयरपोर्ट को। सिंपल सा नाम था पुणे एयरपोर्ट, कोई खराबी नहीं था, फिर भी उसे बदल के क्या कर दिया गया? जगत गुरु संत श्रेष्ठ तुकाराम महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया गया है। कोई मतलब नहीं बनता, फिर भी सरकार जो है नाम बदल रहे हैं। किस राज्य में पहला गैस आधारित येलहंका गैस बिजली संयंत्र चालू किया गया है? किस राज्य में पहला गैस आधारित येलहंका गैस बिजली संयंत्र चालू किया गया है? तो वह है कर्नाटक। बस हम लोगों के लिए क्या है कि वह जीके का एक और नाम जुड़ जाता है, इसे और याद करना है और कुछ नहीं होता है नाम बदलने से। दक्षिण पूर्व एशिया के किस देश में समलैंगिक विवाह को कानूनी दर्जा मिला है? दक्षिण पूर्व एशिया के किस देश में समलैंगिक विवाह को कानूनी दर्जा मिला है? तो वो है थाईलैंड। एशिया पावर सूचकांक 2024 में कौन शीर्ष पर रहा? एशिया पावर सूचकांक 2024 में कौन शीर्ष पर रहा? तो वो है अमेरिका। किस पूर्वोत्तर में राज्य ने उग्रवाद मुक्त होने की घोषणा की है? किस पूर्वोत्तर में राज्य ने उग्रवाद मुक्त होने की घोषणा की है? तो वो है मणिपुर। 2024 के एकलव्य पुरस्कार के किसे चुना गया है? 2024 के एकलव्य पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो प्रत्याशा रे को, प्रत्याशा रे को। मनकिडिया समुदाय को किस राज्य ने विशेष आदिवासी समूह का दर्जा दिया है? मनकिडिया समुदाय को, तो वो है उड़ीसा राज्य। भारत में हथियारों का सबसे बड़ा आयातक बनकर कौन उभरा है? भारत से हथियारों का सबसे बड़ा आयातक बनकर कौन उभरा है? तो वो है अर्मेनिया। क्या है? अर्मेनिया। डीआरडीओ ने किस आईआईटी के साथ मिलकर Abhed light weight bullet proof jacket विकसित की है? डीआरडीओ ने किस आईआईटी के साथ मिलकर Abhed light weight bullet proof jacket विकसित किया है? वो है आईआईटी दिल्ली के साथ। सीएसआईआर का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? 26 सितंबर को, 26 सितंबर को, तो वह है तिरासीवा। क्या है? तिरासीवा। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा एल सिक्सटी नाइन और सी टेन राष्ट्र समूहों की पहली संयुक्त मंत्री स्तरीय बैठक में भाग लिया, वह है न्यूयॉर्क में। कहा? न्यूयॉर्क में। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2024 में कौन शीर्ष पे रहा? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2024 में कौन शीर्ष पे रहा? तो स्विट्जरलैंड जो है वो शीर्ष पे रहा।
कहाँ मेधावी छात्रों को समर्थन प्रदान करने के लिए सीएम साथ योजना शुरू की गई? सीएम साथ योजना शुरू की गई तो वो है त्रिपुरा में। किसने उलान बटार में आईबीएसएफ वर्ल्ड सिक्स रेड चैंपियनशिप जीता है? किसने उलान बाटर में आईबीएसएफ वर्ल्ड सिक्स रेड चैंपियनशिप जीता है? तो कमल चावला ने, कमल चावला ने। कहाँ भारत का पहला कागज रहित चुनाव आयोजित किया गया? कहाँ भारत का पहला कागज रहित चुनाव आयोजित किया गया? तो वो है मध्य प्रदेश में। कहाँ? मध्य प्रदेश में। 27 सितंबर 2024 को कौन सा दिवस मनाया गया? 27 सितंबर 2024 को तो विश्व पर्यटन दिवस मनाया गया। कहाँ शाह आलम स्टेडियम ध्वस्त कर दिया गया? कहाँ शाह आलम स्टेडियम ध्वस्त कर दिया गया? तो वो है मलेशिया में। जस्टिस सुरेश कुमार कैत किस राज्य के हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने? जस्टिस सुरेश कुमार कैत तो वो बने मध्य प्रदेश के। कौन सी राज्य सरकार फसलों को नुकसान पहुंचाने वाला नीलगाय और जंगली सूअरों को मारेगी? कौन सा राज्य सरकार फसलों को नुकसान पहुंचाने वाला नीलगाय और जंगली सूअरों को मारेगी? तो वो है बिहार राज्य। भारत और किस देश के बीच संयुक्त व्यापार समिति का छठा सत्र नई दिल्ली में आयोजित किया गया? तो वो है मिस्र में। नेपाल का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार कौन बना? नेपाल का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार कौन बना? तो वो बना भारत बना। भारत म्यांमार संयुक्त व्यापार समिति की आठवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो नई दिल्ली में। भारत म्यांमार संयुक्त व्यापार समिति की आठवीं बैठक का कहाँ आयोजित की गई? तो नई दिल्ली में। ग्लोबल एरोस्पेस समिट का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो अबू धाबी में। ग्लोबल एरोस्पेस समिट का उद्घाटन कहाँ हुआ? अबू धाबी में। किसने एशियाई सर्वोच्च लेखा परीक्षा संस्थानों के संगठनों की अध्यक्षता संभाली है? किसने एशियाई सर्वोच्च लेखा परीक्षा संस्थानों के संगठनों की अध्यक्षता संभाली है? तो गिरीश चंद्र मुर्मू, गिरीश चंद्र मुर्मू। किस राज्य सरकार ने किसानों और उद्यमियों को समर्थन देने के लिए बाना काही योजना शुरू की है? बाना काही योजना शुरू की है तो वो है मिजोरम। किस देश के क्रिकेटर ड्वेन ब्रावो ने संन्यास की घोषणा की है? तो वेस्ट इंडीज के। किस देश के क्रिकेटर ड्वेन ब्रावो ने संन्यास की घोषणा की है? तो वो है वेस्ट इंडीज के। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटर राष्ट्र को समर्पित किए? तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटर राष्ट्र को समर्पित किए तो वो है कंबोडिया। समलैंगिक जोड़ों की शादी की अनुमति देने वाला तीसरा एशियाई देश कौन बना? समलैंगिक जोड़ों की शादी की अनुमति देने वाला तीसरा एशियाई देश कौन बना? तो वो बना थाईलैंड। किसने नए आत्मघाती ड्रोन शहीद 136 बी का अनावरण किया? किसने नए आत्मघाती ड्रोन शहीद 136 बी का अनावरण किया? तो वो किया ईरान ने। किसने किया? ईरान ने। ये था स्पीडी के वन लाइनर। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।